हेलो फ्रेंड, चलिए आज बनाते हैं पनीर से rasmalai. या आप लोग रसगुल्ला भी बना सकते हो। यहाँ पे मैंने rasmalai बनाया है। बहुत जल्दी बन के तैयार भी हो जाता है और बहुत टेस्टी भी बनता है। पनीर यहाँ पे लिया है मैंने आधा केजी। अब उसको क्या करेंगे, तोड़ लेंगे। आप लोग यहाँ पे कद्दूकस भी कर सकते हो। यहाँ पे मैंने हाथों से तोड़ लिया है। अब इसको डालेंगे मिक्सर जार में और ब्लेंड कर लेंगे। इससे ये होगा ना, ज़्यादा हमें मसलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हमारा समय भी बचेगा और अच्छे से ये ब्लेंड भी हो गया है। देखिए अब इसे निकाल लेंगे एक थाली में। दूसरी ओर मैंने rasmalai के लिए जो दूध होता है वो उबालने के लिए रख दिया है। एक लीटर मैंने दूध लिया है, वो रख दिया है उबालने के लिए। उसमें मैंने डाल दिया है कुछ केसर के धागे। देखिए इससे कलर अच्छा आता है। यहाँ पे अब डालेंगे, मैंने लिया है हरी इलायची, उसका बीज निकाल के मैंने पीस लिया है, वो डाल देंगे दूध में। चला लीजिए इसको, मीडियम आंच पे इसे रख दीजिए और चलाया कीजिए। दूसरे कढ़ाई में मैंने क्या किया, चाशनी बना लिया है। चीनी मैंने यहाँ पे लिया है तीन पाव के करीब। अब उसमें डाल देंगे उसके दो गुना पानी। rasmalai बनाने में ये होता है थोड़ा मीठा कम ही रहता है, ज़्यादा मीठा हमें नहीं बनाना है। चला लेंगे इसे भी। इसमें हल्का सा मैंने दूध डाल दिया है। इससे होगा जो चीनी का हमारा जो झाग बन के निकलता है वो अच्छे से साफ़ हो जाएगा चीनी ये। अब मैंने डाला है यहाँ पे कॉर्नफ्लावर। आपके पास अरारोट हो तो वो डाल लीजिए। यहाँ पे दो चम्मच मैंने कॉर्नफ्लावर डाला है और आधा चम्मच से थोड़ा सा अधिक मैंने यहाँ पे कानपुरी मैदा डाला है। एक बात का आप लोग ध्यान दीजिएगा, ये ज़्यादा पनीर गीला ना हो, इतना टाइट होना चाहिए। देखिए अच्छे से इसको भी मिला लेंगे, मसल लेंगे खूब बढ़िया से। देखिए ये मैंने मसल लिया है। अब छोटा-छोटा अपने हिसाब से आप लोग लोई बना लीजिए। आप लोगों को कितना बड़ा रखना है rasmalai, उस हिसाब से आप लोग लोई बना लीजिए। देखिए बन के रेडी हो गया ये लोई। ऐसे ही सब हमने बना लिया है। देखिए ये कैसे निकल रहा है झाग। इसको छन्नी से आप लोग निकाल लीजिए। अब उसमें डालिए आप लोग paneer वाली लोई हमने डाल लिया है। देखिए तेज आंच रखिए, ढकना नहीं है इसे। अब ये हो गया है हमारा। देखिए ये बन के रेडी हो गया है। गैस मैंने कर दिया है बंद। अब इसमें से निकाल लेंगे। हमें चीनी का चाशनी नहीं निकालना है, बस उसमें से रसगुल्ला जो हमने बनाया है वो निकाल लेंगे। एक प्लेट में मैंने निकाल लिया है। ऊपर से जो हमने बनाया है रबड़ी वो डाल देंगे। इसमें मैंने ड्राई फ्रूट्स डाला है, काजू बादाम मैंने काट के डाल दिया है। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब।